हेलो एवरीवन, आइए आज हम लोग पढ़ने वाले हैं English class to का chapter-11। चैप्टर में आने से पहले हम लोग हार्डवर्ड देखने वाले हैं जो कि हमेशा करते हैं। सेल्फिश मतलब स्वार्थी, इनवाइट मतलब आमंत्रण देना, स्टॉक मतलब सारस यानी लंबी गर्दन वाला जो श्वेत पक्षी होता है उजला सा, आप लोगों ने देखा होगा खेत में वो मछली खाते रहता है। प्लेस, प्लेस मतलब जगह या स्थान। आगे आपका सूप, सूप मतलब शोरबा या जूस। सर्व्ड मतलब परोसा या शैलो मतलब उथला हुआ, यानी जिसको जैसे थाली है तो थाली में उथला हुआ थाली रहता है, बहुत ज़्यादा गड्ढा नहीं रहता थाली में, उसी को बोलते हैं शैलो। ईजिली, ईजिली मतलब आराम से। लैप अप मतलब सोख लेना, सुरख लेना। वेट मतलब गीला या भिगोना। बिल मतलब चोंच। स्लाई मतलब धूर्त। डाइन मतलब भोजन। अपॉइंटेड मीन्स निश्चित किया गया। अपोलोगाइज मतलब माफ़ी मांगना। जार मतलब बर्तन। नैरो मतलब संकीर्ण या पतली। ड्रैंक मतलब पिया। हेल्पलेस मतलब असहाय। इंसर्ट मतलब डाल पाना या डालना। हंग्री मतलब भूखा। रिमेन मतलब रहना। आते हैं हम लोग चैप्टर पे। अब चैप्टर है आपका a fox and a stork मतलब एक लोमड़ी और एक सारस। ये कहानी बिल्कुल जैसे को तैसा पे बेस्ड है। तो हम इस कहानी में चलने से पहले थोड़ा सा बता देते हैं कि जो लोग अच्छा करते हैं एक दूसरे के साथ, उन्हें दूसरे, जब एक के साथ कोई अच्छा करता है तो दूसरा भी उसके साथ अच्छा करता है, और यदि दूसरा, एक कोई किसी के साथ अच्छा नहीं करता यानी बुरा बर्ताव करता है तो दूसरा भी उसके साथ बुरा ही बर्ताव करता है। ये उसकी इसी तरह से चलते रहती है। तो हम लोग देखने वाले हैं अब। Once there were two friends, एक बार दो दोस्त थे, a fox and a stork, एक लोमड़ी और एक सारस। The fox was very selfish, लोमड़ी बहुत ही ज़्यादा स्वार्थी थी। One day the fox invited the stork to dinner at his place. एक दिन लोमड़ी ने सारस को अपने घर पे भोजन के लिए आमंत्रित किया। He served some soup in a very shallow dish. उसने बड़े ही उथले से थाली में शोरबा परोसा। The fox could easily lap up, lap this up. लोमड़ी उस थाली से बड़े आराम से खा पा रहा था। But the stork could only wet her bill. लेकिन सारस को बड़ी मुश्किल से उसके चोंच ही भीग पा रहे थे, यानी खाना उसे बहुत मुश्किल हो रहा था। मान लो एक कोई बड़ा सा चोंच वाला है, अब उसको उथले थाली में कैसे खा पाएगा, वो तो बड़ी मुश्किल से उसके चोंच की नोक ही उसमें सट पाएगी। तो बिल्कुल वही बात है। She had to remain hungry, और उसे इस प्रकार भूखा ही रहना पड़ा।
With a sly smile on the fox said, और बड़ी ही धूर्त मुस्कान के साथ लोमड़ी बोला, I am sorry that the soup is not to your liking. मुझे बड़े ही दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि तुम्हें शोरबा पसंद नहीं आया। The stork could do nothing and she said, सारस कुछ भी नहीं बोल पाया और इसलिए उसने कहा, ओ प्लीज़ do not apologise, अरे नहीं नहीं आप माफ़ी मत मांगें। I hope you will return this visit and come to dine with me. मुझे आशा है कि आप भी मेरे साथ डिनर पे मेरे घर आएंगी, ये ऐसा कहता है। Finally a day was appointed and the stork invited the fox. और अंततः एक दिन निश्चित किया गया जिस दिन सारस ने लोमड़ी को आमंत्रित किया। ये देखिए यहाँ पे है। This time the stork served up, this time the stork served soup in a very long necked jar with a narrow mouth. अब इस बार क्या हुआ? इस बार हुआ ये कि स्टॉक यानी सारस ने एक बड़ी ही लंबी गर्दन वाली सुराही, सुराही आप लोगों ने देखी होगी, हाँ तो बिल्कुल यही यहाँ पे देख, देख पा रहे हैं आप, ये यहाँ पे सुराही है, लंबी गर्दन है इसकी, देख पा रहे हैं बिल्कुल वही। तो this time the stork serve some soup in a very long necked jar with a narrow mouth. इस बार सारस ने शोरबा एक लंबी सी गर्दन वाली सुराही में परोसा। The stork drank the soup easily. इस बार सारस बड़े आराम से शोरबा पी पा रहा था। But this time the fox was helpless. लेकिन इस बार लोमड़ी असहाय था, उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा था। He could not insert his mouth into the jar. वो अपना माँ अपना मुंह उस बर्तन में घुसा नहीं पा रहा था, डाल नहीं पा रहा था। The fox had to remain hungry. और लोमड़ी को भूखा ही रहना पड़ा। इस प्रकार हमने देखा कि किस तरह से एक बार लोमड़ी उसे ठगती है तो सारस भी उसे सबक सिखा देता है। तो यही था इस कहानी में। इस कहानी का क्वेश्चन आंसर या एक्सरसाइज का जो भी है आपको इस डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस पर क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं बड़े आराम से।